Egypt में जहां तुर्की के राष्ट्रपति के मंसूबों पर पानी फिर गया तो वहीं 12 साल बाद पहली यात्रा पर खाली हाथ लौटे खलीफा अर्दोगन। वहीं दूसरी तरफ आखिरकार भारत ने UN में तोड़-फोड़ शुरू करी और पहली बार जबरदस्त एक्शन लिया है। जानेंगे UN में किस तरीके से अपनी सेना को वापस बुला रहा है भारत। इसके अलावे बहुत सारी चीजें हो रही है और ये सब के बदले में भारत ने क्या मांग रखी है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इस्लामिक दुनिया का खलीफा बनने की कोशिश में लगे तुर्की के राष्ट्रपति रेजेप तैयब अर्दोगन को मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी से करारा झटका लगा है। 12 साल तक मिस्र के राष्ट्रपति के साथ दुश्मनी रखने वाले अर्दोगन ने सीसी के राष्ट्रपति बनने के बाद पहली बार काहिरा की यात्रा की। अर्दोगन की कोशिश थी गाजा युद्ध के बीच किसी तरह से अपना चेहरा चमकाया जाए। अर्दोगन के खलीफा बनने की इस कोशिश पर मिस्र ने पानी फेर दिया। मिस्र ने साफ कह दिया कि वो तुर्की को गाजा में हस्तक्षेप का कोई मौका नहीं देगा। दरअसल मिस्र इजराइल का करीबी मित्र है और तुर्की लगातार इजराइल के खिलाफ हमलावर रुख अपनाए हुए है। तुर्की को इसमें दोस्त कतर का सहयोग मिल रहा है, जिसकी मिस्र से दुश्मनी है। करीब 12 साल बाद मिस्र के दौरे पर पहुंचे अर्दोगन का काहिरा में जोरदार स्वागत किया गया। खुद राष्ट्रपति अल सीसी अर्दोगन का स्वागत करने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद थे। अर्दोगन के लिए एयरपोर्ट पर रेड कारपेट बिछाया गया। इसके साथ ही दोनों के रिश्तों में एक नई शुरुआत हो गई। करीब एक दशक तक दोनों ही देश आधिकारिक रूप से एक दूसरे के लगभग दुश्मन थे, लेकिन अब इसमें बदलाव आ गया है। अर्दोगन ने इस यात्रा की शुरुआत के पहले ही ऐलान किया था कि इजराइल हमास युद्ध मिस्र के साथ बातचीत का मुख्य विषय होगा। अब तक गाजा युद्ध और इससे पहले चल रहे संकट पर अर्दोगन ने काफी बयानबाजी की, लेकिन इजराइल और मिस्र ने उसे इस विवाद में घुसने ही नहीं दिया। इजरायली अखबार हारिज की रिपोर्ट के मुताबिक इस बार भी अर्दोगन को निराशा हाथ लगी। मिस्र के साथ दोस्ती करने के लिए तुर्की के राष्ट्रपति गाजा पर अपेक्षित सफलता हासिल नहीं कर पाए। मिस्र ने इजराइल के साथ अपनी दोस्ती को देखते हुए अर्दोगन को गाजा संकट पर बहुत भाव नहीं दिया। अर्दोगन जहां विवाद खड़ा करने की राजनीति करते हैं, तो वहीं मिस्र के राष्ट्रपति सीसी इजराइल के साथ सहयोग को महत्व देते हैं। अर्दोगन ने कहा कि तुर्की गाजा के फिर से निर्माण के लिए पूरी तरीके से तैयार है। इस गाजा के लाखों लोग मिस्र की सीमा पर जमा हैं और इजराइल लगातार हमले कर रहा है। दोनों ने इजराइल से हमला रोकने की अपील की। तुर्की के राष्ट्रपति और मिस्र के राष्ट्रपति सीसी ने मुलाकात की। उन्होंने दोनों देशों के बीच व्यापार को बढ़ाकर 15 अरब डॉलर तक ले जाने का लक्ष्य रखा है। साथ ही ऊर्जा और रक्षा क्षेत्र में सहयोग की बात भी की है। तुर्की ने कहा है कि वो मिस्र को अपना हमलावर ड्रोन बेच सकता है। साल 2013 में मिस्र में मुस्लिम ब्रदरहुड के नेता मुर्सी को हटाए जाने के बाद तुर्की और मिस्र के रिश्ते खराब हो गए थे। मुर्सी तुर्की के करीबी सहयोगी थे। पिछले साल दोनों देशों में एक दूसरे के राजदूत को नियुक्त किया, पर यहाँ पर अर्दोगन को खाली हाथ लौटना पड़ा। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक बड़ा धमाल मचा दिया है। भारत ने अभी तक का सबसे सख्त कदम उठाते हुए यूनाइटेड नेशन की फंडिंग में भारी कटौती कर दी है। ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि बहुत जल्द भारत सरकार UN पीस कीपिंग फोर्स से भारतीय सैनिकों को वापस बुला सकती है। वहीं भारतीय राष्ट्रीय सुरक्षा प्रतिष्ठान के एक वरिष्ठ सदस्य ने भी भारत से विश्व स्तर पर शांति मिशनों को हटाने का आह्वान किया है, क्योंकि नई दिल्ली लगातार UNSC में अस्थायी सदस्यता के लिए जोर दे रहा है, लेकिन इसकी कान में जूं तक नहीं रेंग रहा है। ग्लोबल सॉफ्टवेयर सर्विसेज के दिग्गज कंपनी जोहो कॉरपोरेशन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्रीधर वेम्बू ने 15 फरवरी को ट्वीट किया कि UN की फंडिंग को कम करने का भारत का कदम एक स्वागत योग्य कदम है। उन्होंने भारत से UN मिशन का हिस्सा बनने का आह्वान किया। उन्होंने कहा, जब संयुक्त राष्ट्र की शक्तियां दुनिया की सबसे ज्यादा आबादी वाली देश को मान्यता नहीं देती है तो भारतीयों को इस निकाय के साथ अपना समय और पैसा बर्बाद नहीं करना चाहिए। आपको बता दें, श्रीधर वेम्बू को 2021 में भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। फरवरी 2021 में प्रतिष्ठित राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड में नियुक्त किया गया था। एनसीएबी राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय के तहत एक सलाहकार निकाय है और भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को रिपोर्ट करता है। संसद में पेश किए गए 2024-25 के अंतरिम बजट में भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2023-2024 के संशोधित अनुमान की तुलना में UN सहित अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय निकायों के लिए फंडिंग में 35% की कटौती का प्रस्ताव रखा है। 2024-2025 के अंतरिम बजट में बिम्स्टेक, सार्क, UN सहित अंतर्राष्ट्रीय निकायों पर खर्च करने के लिए विदेश मंत्रालय के लिए पाँच करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया था। 2023-2024 के संशोधित अनुमान में वित्त मंत्रालय ने वैश्विक संस्थाओं के योगदान के लिए आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए प्रदान किए। मिसाल के तौर पर जून 2024 तक भारत नई सरकार स्थापना के बाद इस साल के अंत में पेश किए जाने वाले नियमित बजट में इस राशि को बढ़ाने का काम किया है। आपको बता दें, यहाँ पर भारत अपने फंडिंग में कटौती कर रहा है, साथ ही साथ भारत ये कह रहा है कि आप हमें UN के परमानेंट मेंबरशिप को दीजिए। UNSC में सुधार होना चाहिए ताकि मौजूदा जियोपॉलिटिकल हकीकतों का समाधान किया जा सके। भारत 4.1 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की जीडीपी के साथ दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। 7 फरवरी 2024 के अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के आंकड़ों के अनुसार अमेरिका, चीन और जापान ठीक पीछे एक से दो सालों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने वाला है। और आपको बता दें, भारत ने पिछले सत्तर सालों में UN मिशनों में दो लाख से ज़्यादा सैन्य और पुलिसकर्मियों का योगदान दिया है। 30 नवंबर 2023 तक भारत ने छह हजार तिहत्तर कर्मियों का वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा योगदान है। केवल नेपाल छह हजार दो सौ कर्मियों के साथ, बांग्लादेश छह हज़ार एक सौ संतानवे सैनिकों के साथ भारत से ज़्यादा संख्या में सैन्य योगदान दे रहा है, जबकि पाकिस्तान चार हज़ार एक सौ चौंसठ, चीन के दो हज़ार दो सौ सड़सठ सैनिक हैं। 2022 की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, भारतीय सैनिक 160 की संख्या में मारे गए। अब जरा सोचिए, यहाँ पर UN पीस कीपिंग फोर्स में भी भारत अपनी सेना को भेज रहा है और भारतीय सेना यहाँ बहुत चर्चा में है। भारत यहाँ फंडिंग भी दे रहा है, उसके बाद भी भारत को UN के परमानेंट मेंबरशिप में नहीं लिया जा रहा है, तो भारत तो तोड़फोड़ करेगा ही। यूरेशियन टाइम्स की इस खबर को देख सकते हैं आप, जिसमें अब भारत अपने पीस कीपिंग मिशन को भी खत्म करने जा रहा है, ऐसी बातें होनी शुरू हो गई है। आपको बता दें, चाइना नहीं चाह रहा है यहाँ भारत को किसी भी तरीके से पद मिले, क्योंकि चाइना एशिया में इकलौता रहना चाहता है। कोई भी रणनीतिक काम हो उसके लिए चाइना की छवि मजबूत हो सके, और चाइना भारत के रास्ते में रोड़ा बन रहा है। अब यहाँ पर आने वाले समय में पता चलेगा कि भारत बन पाता है या नहीं बन पाता है। पर डॉक्टर एस जयशंकर ने इस बात को साफ किया था कि भारत को ज़्यादा दिनों तक कोई रोक नहीं पाएगा, भारत UNSC का मेंबर, परमानेंट मेंबर बनेगा। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।